नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। अक्षय तृतीया के दिन घर ले आएं ये एक चीज़, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। अक्षय तृतीया के दिन कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिनको ज़रूर खरीदना चाहिए। बहुत सिंपल है, ज़्यादा आपको पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ेगा, बस दस रुपये में वो चीज़ें आ जाएंगी, लेकिन आपके बड़े काम की हैं। पूरे साल आपके जीवन में धन, मान, सम्मान, सुख की कमी नहीं होगी। देखिए, मनुष्य के जीवन में बहुत ही सारे टेंशन भी, परेशानियां भी हैं और अभी के वक्त में कुछ ज़्यादा ही है परेशानियां। अब वैसे तो मनुष्य का जन्म बहुत दुर्लभ है, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मनुष्य होना। अब मनुष्य को अपने जीवन में बहुत सी परिस्थितियों से भी गुजरना पड़ता है। हर व्यक्ति अपने जीवन में कामयाबी पाने के लिए, अधिक धन कमाने के लिए खूब मेहनत करता है, ताकि वो अपनी और अपने परिवारों की ज़रूरतों को पूरा कर सके, खुशियों को दे पाए। लेकिन जब कभी ज़्यादा मेहनत करने पर भी धन ना आए, तब परेशानियां आती है, मानसिक टेंशन बढ़ता है। ऐसे में अगर कोई ऐसा शुभ मुहूर्त मिल जाए जिस दिन कोई भी किया गया कार्य अच्छे पुण्य दे, तो सोने पे सुहागा। और यही चीज़ें इस अक्षय तृतीया पर होगी, क्योंकि इस दिन को अभुज मुहूर्त कहते हैं, सर्वार्थ सिद्ध मुहूर्त भी माना जाता है अक्षय तृतीया को। अक्षय तृतीया को कई शुभ दुर्लभ योग भी बन रहे हैं। जिस तरह से आप दीपावली के दिन धन की देवी माता लक्ष्मी जी की पूजा कर के कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, उसी प्रकार अक्षय तृतीया के दिन भी विशेष कृपा प्राप्त की जाती है। वैसे तो बहुत सारी वस्तुएं हैं खरीद जा खरीदी जाती है, जैसे कि सोने चांदी वगैरह इस दिन खरीदे जाते हैं। सोना खरीदना काफ़ी शुभ माना जाता है, लेकिन सोना तो आप खरीदना काफ़ी शुभ होता है, लेकिन सबके बस की बात नहीं है कि आप सोना खरीद पाएँ। हर किसी के किस्मत में सोना खरीदना नहीं होता है, उतना पैसा नहीं होता कि सोना आप खरीद पाएँ। लेकिन आज हम कुछ खास वस्तुएं बताने वाले हैं जिसे अगर आप अपने घर में लेकर आते हैं तो धन की कमी नहीं होगी। तो पहली वस्तु है, आप अगर चाहें तो आप माता लक्ष्मी जी की तस्वीर और गणेश भगवान की तस्वीर लेकर आएं। इससे आपके घर में सुख संपन्नता बढ़ेगी। इस अक्षय तृतीया के दिन आप जरूर खरीद कर लेकर आएं, यानी गणेश भगवान की और माता लक्ष्मी की तस्वीर आपके घर में होनी चाहिए। इसे लाकर और पूजा स्थान पर स्थापित करें और माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए उनसे आशीर्वाद लें। तो माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद बरसता है और आप नियमित रूप से इस तस्वीर की फ़ोटो की पूजा करें। दूसरी चीज़, अगर आप लाएं तो सरसों के दाने भी लेकर आ सकते हैं, पीले सरसों के दाने आप लेकर आएँ और अपने पूजा स्थान पर आप रख दें और माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद बरसता है। बाद में इसको कपड़े में बांध कर आप संभाल के रख लीजिए या फिर धन के स्थान पर रख लीजिए, तो खूब धन बरसता है। अगली वस्तु है सेंधा नमक।
सेंधा नमक भी कहा जाता है कि अगर अक्षय तृतीया पर अगर आप इसे लेकर आएँ तो शुभ फलों की प्राप्ति होती है, ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं करने पड़ेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि इस नमक का सेवन आप अक्षय तृतीया पर मत कीजिएगा, अगले दिन से कर सकते हैं। अगली चीज़ है कपास रुई। अगर आप अक्षय तृतीया पर थोड़े से कपास रुई भी खरीद कर लेकर आते हैं और इसे फिर आप रोज़ाना यानी कि यूज करें, रुई बाती जो आप देते हैं, दीपक जलाते हैं, उसमें यूज करें पूजा पाठ में, तो धन आता है, धन बरसता है, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। और चौथी चीज़ है यानी फल, कोई भी फल वगैरह आप लेकर आएँ, सेब आए जो भी आपको लगे लाल फल लेकर आइएगा और आप कम दामों में भी लेकर आ सकते हैं, क्योंकि अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है। और अक्षय तृतीया से पहले ज़रूर लेकर आएँ या अक्षय तृतीया के दिन भी लेकर आ सकते हैं, तो जीवन में खुशहाली आएगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। अगली चीज़ जो सबसे खास होती है वो है मिट्टी का दीपक। अक्षय तृतीया के दिन मिट्टी का दीपक जरूर लेकर आना चाहिए, सोने के बराबर ही माना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन अगर आप मिट्टी का दीपक लाते हैं, नियमित रूप से अगर आप अपने घर में जलाते हैं, तो आपके जीवन में खूब धन बरसता है, धन आता है और माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। तो ये पांच चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर अक्षय तृतीया के दिन अगर आप अपने घर लेकर आएँ खरीद कर, तो बहुत सारी चीज़ें आपको मनी बहुत क्षेत्रों में लाभ मिलेगा, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। वैसे बहुत सारी चीज़ें महंगी वस्तुएं भी है, आप चाहें तो लेकर आ सकते हैं अपनी यथासंभव सामर्थ्य के अनुसार, जैसे शंख लेकर आ सकते हैं, गोमती चक्र लेकर आ सकते हैं अक्षय तृतीया के दिन, कौड़ियाँ लेकर आ सकते हैं, माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। या फिर आप मोर का पंख लेकर आएँ, ये भी आपको कम दामों में मिल जाएगा। माता लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए आप थोड़ी सी धनिया लेकर आएँ, क्योंकि माता लक्ष्मी को धनिया बहुत प्रिय होता है, तो इसलिए धनिया भी लेकर आएँ और माता लक्ष्मी के पास आप चरणों में अर्पित कर दे। बाद में धन के स्थान पर रख दे तो इतना पैसा आएगा कि आप संभाल नहीं पाओगे, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। अब चूंकि सोना खरीदना सबसे शुभ माना जाता है अक्षय तृतीया के दिन, सोना हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन संभव हो तो थोड़ा सा आप सोना जरूर लेकर आएँ, तो जीवन में ढेर सारी खुशियाँ मिलती है। लक्ष्मी जी को आकर्षित करने के लिए आप चाहें तो मिट्टी का दीपक जरूर लेकर आएँ। मिट्टी का दीपक जो माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, मिट्टी का दीपक आप लेकर आएँ रोजाना, या फिर आप चाहें तो अगर मिट्टी का नहीं लेकर आ सकते तो पीतल का भी लेकर आ सकते हैं। और रोजाना इसी दीपक में अगर आप दीपक जलाएं माता लक्ष्मी के सामने तो पूरे साल जमकर पैसे बरसते हैं, कभी भी धन की कमी नहीं होती। तो दोस्तों अक्षय तृतीया के दिन घर ले आए, ये एक चीज़, इतना पैसा आएगा पूरे साल कि आप संभाल नहीं पाओगे। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माता दी, साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माता दी।